बात करने जा रहे हैं कि UPTET 2018 से रिलेटेड एक बड़ी अपडेट की तमाम सावधानी को बरतने के बावजूद भी इस बार पैंतीस हज़ार से ज़्यादा आपत्तियां आई है। आपको बता दें कि अभ्यर्थियों की नज़र ऐसे में संशोधित आंसर की पर टिकी हुई है। परीक्षार्थियों ने लगभग दो दर्जन से भी ज़्यादा सवालों पर आपत्तियां दर्ज की है। कुल मिलाकर 20 से 22 ऐसे प्रश्न हैं जिस पर अभ्यर्थियों का दावा है कि ये सभी प्रश्नों का या तो आंसर गलत है या एक से ज़्यादा आंसर सही होना चाहिए, या कुछ ऐसे प्रश्न हैं जो गलत की श्रेणी में आते हैं। सबसे बड़ी अपडेट यहाँ पे है कि इनमें से किसी के भी निस्तारण में यदि वे संतुष्ट न हुए तो हाई कोर्ट में मामला जाना तय है। जी हाँ, इस बार भी पीएनपी को यह डर सता रहे हैं। उन्होंने जो आदेश दिया था क्वेश्चन सेट करने के लिए कि एक से ज़्यादा इस बार जवाब सही नहीं हो, ताकि अभ्यर्थी जो है ये प्रश्न को लेकर के न्यायालय न चले। आपको बता दें कि वहीं प्रश्न पत्र को सेट करने में निर्देश दिए गए थे कि ऐसे सवाल ही पूछे जाए जिनके एक से ज़्यादा जवाब न हो, ताकि प्रश्नों को लेकर के मामला न्यायालय में जाए, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। फाइनली आप सबको जानकारी होगा कि अभी अभ्यर्थियों का दावा है कि बहुत सारे ऐसे प्रश्न है जो गलत है। संशोधित आंसर की की बात करें तो आपको बता दें कि 30 नवंबर तक संशोधित आंसर की जारी कर दिया जाएगा। जी हाँ, 30 नवंबर को। हालांकि आप सबको जानकारी होगा कि आंसर की जारी करने की जो तिथि कही गई थी उसके एक या दो दिनों के बाद आंसर की जारी की गई है। कहा जा सकता है कि revised answer key जो जारी करने की बात कही जा रही है 30 नवंबर तक जारी कर दिया जाएगा। उम्मीद है कि 30 नवंबर तक जारी कर दिया जाएगा। साथ ही आपको बता दें कि अभ्यर्थियों को जो दावा है कि 20 से 22 प्रश्न गलत है, इनमें से पेपर वन और पेपर टू को मिलाकर देखा जाए कि 20 से 22 प्रश्न ऐसे हैं जिसका आंसर या तो एक से ज़्यादा सही है, या कुछ प्रश्न ऐसे हैं जो आउट ऑफ सिलेबस के प्रश्न हैं, या कुछ प्रश्न जो है गलत है। ऐसे में आपको बता दें कि 5 से 10 प्रश्न ऐसे हैं जिस पर अभ्यर्थियों को मार्क्स मिलना तय है। जी हाँ, 5 से 10 प्रश्न ऐसे हैं जिस पर अभ्यर्थियों को मार्क्स मिलना तय है। फिलहाल 30 नवंबर तक आप इंतजार कर सकते हैं। फिलहाल इस अपडेट में बस इतना ही। हालांकि सबसे बड़ी अपडेट ये भी है कि 8 दिसंबर को परीक्षा का परिणाम भी घोषित किए जाएंगे। जी हाँ, UPTET 2018 का परिणाम 8 दिसंबर को घोषित कर दिए जाएंगे।